StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि पीएम मोदी अमेरिका पहुंच चुके हैं और बताया जा रहा है ज्यादातर एक्सपर्ट्स के द्वारा ये जो यूएस का विजिट है कई दशकों के बाद एक बहुत बड़ा हिस्टोरिक होने वाला है। बहुत सी ऐसी चीजें होने वाली हैं जो आगे चलकर पूरे दुनिया के अंदर जियोपॉलिटिक्स के अंदर बदलाव लेकर आएगा। तो इस वीडियो में मैं बेसिकली आपको कुछ गोल्डन अपॉर्चुनिटीज के बारे में चर्चा करूंगा और यहां पर एक dark cloud है, मतलब एक समस्या है, वो क्या चीज है दोनों देश के रिलेशंस में, वो चीजें मैं आपसे डिस्कस करूंगा। बेसिकली क्या है कि एक फॉर्मल एम्बेसडर हैं, इन्होंने इसके बारे में कुछ लिखा था, उसी को बेसिस बनाते हुए मैं यहां पर यह वीडियो बना रहा हूं। काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत कुछ आपको पता लगेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखना है आप सभी को, आप में से जो भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तीन लाइव बैच एक साथ study IQ लॉन्च किया है। अभी भी आपके पास मौका है यहां पर प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश बैच लेने का। अगर आप एक सिंगल बैच में प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी चाहते हो, यहां पर आपको कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम आपको live class, personal mentor allot करते हैं, जो कि पहले जितने भी बच्चों ने एडमिशन लिया है सबको कर दिया गया है, टेस्ट दिए जाते हैं, कुछ भी और आपको लेना नहीं पड़ेगा। तो सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, पीएम मोदी वॉशिंगटन डीसी पहुंच चुके हैं और वो तीसरे इंडियन लीडर होंगे पूरे इतिहास में, भारत के इतिहास में, जिनको यूएस के स्टेट विजिट पर बुलाया जा रहा है। देखो, यूएस जो है ना वो बहुत कम दुनिया के लीडर्स को स्टेट विजिट का मौका देता है। देखो, स्टेट विजिट में क्या होता है कि पूरे जोर शोर से जो तैयारी होती है, जो डिनर होता है प्रेसिडेंट के साथ, मतलब आपने देखा होगा पीएम मोदी कई बार ऑलरेडी जा चुके हैं अमेरिका अपने कार्यकाल में, लेकिन ये जो विजिट है ये पहली बार पीएम मोदी के कार्यकाल में होगा। इसके पहले अगर आप देखोगे तो मनमोहन सिंह जी को मिला था 2005 में, तो आप समझ सकते हैं लगभग 18 साल हो चुके हैं उस चीज को, और अब जाकर किसी इंडियन प्राइम मिनिस्टर को ये जो पर्टिकुलर स्टेट विजिट है वो यहां पर दिया जा रहा है अमेरिका के द्वारा। और जब नरेंद्र मोदी जी जा रहे थे तो आप देख पाएंगे यहां पर उन्होंने ट्वीट भी किया था। और ध्यान रखिएगा ये यूएस का तो विजिट है ही है, लेकिन लौटते वक्त पीएम मोदी इजिप्ट भी उतरेंगे। ज्यादातर इजिप्ट के बारे में कई लोगों को पता नहीं है, लेकिन यह भी इंपॉर्टेंट होने वाला है। खैर, वो जब होगा तब हम आपसे चर्चा करेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं भारत और यूएस के बीच में। देखो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, पिछली बार जुलाई 2005 में जब पीएम मनमोहन सिंह जी वहां पर गए थे तो एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ था, वो भी स्टेट विजिट था। जब भी स्टेट विजिट होता है तो दोनों देश के बीच के जो रिलेशंस हैं वो दूसरा डायरेक्शन ले लेते हैं। तो क्या हुआ था, 2005 का समय आप याद रखिएगा, अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी पहले, वहां पर उन्होंने न्यूक्लियर परीक्षण किया था। तो भारत जो है उसको थोड़ा सा साइडलाइन करने की कोशिश की जा रही थी, क्योंकि भारत ने न्यूक्लियर बॉम्ब का जो परीक्षण किया था उसकी वजह से भारत को जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है वो मिलने में मुश्किल आ रही थी। लेकिन पीएम मनमोहन सिंह का ये जो विजिट था 2005 में, उसने बहुत कुछ बदल कर रख दिया। और आप देख पाओगे बायलैटरल 123 एग्रीमेंट, ये 123 जो एग्रीमेंट है ये बेसिकली भारत और यूएस का जो सिविल न्यूक्लियर एग्रीमेंट है उससे रिलेट करता है। तो इस स्टेट विजिट की वजह से फाइनली 2008 में ये जो एग्रीमेंट है दोनों देश के बीच में वो साइन हुआ और एक प्रकार से भारत को जो साइडलाइन किया जा रहा था न्यूक्लियर जो टेक्नोलॉजी है वो देने से, वो कहीं ना कहीं यूएस ने अब भारत को देना स्टार्ट कर दिया। लेकिन उस समय का जो भारत था, देखिए आपको समझना है, और आज का भारत जो है उसमें बहुत बड़ा बदलाव है। मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देता हूं। 2005 में भारत की जीडीपी क्या थी? It was just 800 billion dollar. आज के डेट में क्या है? हम 3.75 ट्रिलियन डॉलर से भी ज्यादा की जीडीपी है। उस समय जब पीएम मनमोहन सिंह जी का जो विजिट था, दोनों देश का जो बायलैटरल ट्रेड था वो था 26 बिलियन डॉलर। आज के डेट में क्या आपको पता है कितना है? 159 बिलियन डॉलर। ये डिफरेंस आप देख रहे हो। सिर्फ यही नहीं, अगर हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बात करें 2010 में, तो यूएस भारत के अंदर 1.17 बिलियन डॉलर का फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करता था। आज के डेट में हर साल 13.8 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करता है। लेकिन इन सभी से ज्यादा, मतलब ये आंकड़े तो मैंने आपको बताई हैं, लेकिन इन सबसे ज्यादा अगर आप देखोगे दोनों देश के जो ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस है दोनों देश के बीच में वो कहीं ज्यादा बड़ा है। आज के डेट में दोनों देश के politicians, bureaucrats, businesses, academic, scientist आपस में मिलजुल कर बड़े स्तर पर काम कर रहे हैं। तो एक तरह से आप कह सकते हो कि ये जो मोदी जी का विजिट है वो एकदम सही समय पर आया है, क्योंकि भारत के पास इस समय क्षमता है, शक्ति है और बहुत सारी जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो हम अमेरिका से ले सकते हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है, let me tell you, वो है आपका टेक्नोलॉजी। देखिए भारत को इस समय सबसे ज्यादा किसी चीज की जरूरत है वो है यूएस टेक्नोलॉजी। क्यों? क्योंकि आप देखोगे आज भी अमेरिका अगर चाइना को रोकने की कोशिश करता है वो है आपका टेक्नोलॉजी बैन लगाकर। चाइना को भी इस समय यूएस के टेक्नोलॉजी पर डिपेंड होता होना पड़ता है। बहुत सारे जो उनके चिप्स बनते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं, उसमें यूएस टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व है। तो कहीं ना कहीं अगर कई सारी टेक्नोलॉजी यूएस से भारत को मिलती है तो वो भारत के लिए काफी फायदेमंद होगा। और क्योंकि यूएस को तो काउंटर करना ही है चाइना को, तो वो इसकी वजह से सारी जो टेक्नोलॉजी है वो भारत को दे सकता है। तो यहां पर कैपिटल और मैनेजमेंट एक्सपर्टाइज के अलावा जो कटिंग एज यूएस टेक्नोलॉजी है वो भारत की आवश्यकता है। यहां पर अभी तक क्या होता था कि जो यूएस के फर्म्स हैं, बिजनेसेस हैं, यूएस की गवर्नमेंट है, वो भारत को वो टेक्नोलॉजी देने से कतराती थी। लेकिन आपको रिसेंटली पता होगा ना, अजीत डोभाल ने मिलकर यहां पर एक नया एग्रीमेंट साइन किया, इसको बोला गया आईसीईए, that is initiative on critical and emerging technologies, जिसके तहत यूएस और भारत के बीच में जो इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजीज हैं उसका एक्सचेंज हो सकेगा। तो भारत यूएस वर्क कर रहे हैं इसके तहत एक साथ, ताकि क्वांटम कंप्यूटिंग हो गया, artificial intelligence, space, defence, robotics या 5G, 6G, government scientist technologies, बहुत सारी चीजें इस particular critical and emerging technology जो आईसीईटी बनाया गया है उसके तहत किया जा रहा है। दोनों देश के जो पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर्स हैं वो इनोवेटिव ब्रेक थ्रू लाने की कोशिश कर रहे हैं इन नए टेक्नोलॉजीज के अंदर, और यही कारण है जिसकी वजह से आज यूएस मान गया है कि वो भारत को ट्रांसफर करेगा G E F four one four का जो इंजन टेक्नोलॉजी है वो भारत को दिया जाएगा। ये आप देख सकते हो जो जनरल इलेक्ट्रिक का एफ फोर वन फोर ये नया एडवांस्ड वर्जन है 404 का। बेसिकली ये जो इंजन है वो आपका जो फाइटर जेट हो गया इन सब में इस्तेमाल किया जाता है। तो आप सोच के देखिए अगर हमें ये इंजन प्राप्त हो जाता है, इतने पावरफुल इंजन, तो कहीं ना कहीं भारत भी आगे आगे चलकर फ्यूचर में जो है जो बड़े स्तर पर फाइटर जेट्स है उसका मैन्युफैक्चरिंग कर पाएगा। इसके अलावा यहां पर आप देखोगे तो भारत पिछले कुछ समय से बड़े स्तर पर यूएस से वेपन्स खरीद रहा है। इसका मेन कारण यह है कि पहले हम बहुत ज्यादा रशिया के ऊपर ही डिपेंडेंट थे, अब कहीं ना कहीं हमें जो सोर्सेज है उसको डाइवर्सिफाई करने की जरूरत है। 2018 में यूएस ने क्या किया था कि भारत को जो स्ट्रैटेजिक ट्रेड अथॉराइजेशन लाइसेंस है उसके अंदर टीयर 1 में डाल दिया था, क्योंकि क्या होता है कि वो अलग-अलग अगर आप जिस टीयर में रहोगे उस हिसाब से यूएस वेपन सेल कर सकता है। ये टीयर 1 सबसे ऊपर वाली कैटेगरी होती है, जिसकी वजह से बहुत सारे जो नए वेपन्स हैं वो भारत को वो सप्लाई कर पाएगा। तो जो गवर्नमेंट है बेसिकली, अभी आपने सुना होगा भारत की सरकार ने अप्रूवल दे दिया है कि प्रीडेटर ड्रोन, आपको पता होगा एम क्यू नाइन जो अनमैंड एरियल व्हीकल है यूएवी, वो भारत ने अप्रूवल कर दिया है। 31 यूएवी वो हम यूएस से लेने वाले हैं, जिसका इस्तेमाल हमारी जो आर्म्ड फोर्सेज हैं, नेवी, आर्मी और एयरफोर्स हो गया, उनके द्वारा ये किया जाएगा। और अगेन भारत की सुरक्षा में ये बहुत important, let me tell you, role play करने वाला है। ये जो ड्रोन आप देख रहे हो, ये, ये आपका सर्वेलेंस तो करेगा ही, निगरानी तो रखेगा ही, जरूरत पड़ने पर अगर हमें पिन पॉइंट तरीके से कहीं पर डिस्ट्रक्शन करना है, डिस्ट्रॉय करना है, जैसे बालाकोट स्ट्राइक हो गया, आपको याद होगा, तो हमें फाइटर जेट्स भेजने पड़े थे, हमारे पायलट्स को भेजना पड़ा था। तो रादर देन that इस ड्रोन का हम सही से इस्तेमाल कर पाएंगे। फिर इसके अलावा पीएम मोदी का ये जो विजिट है उसमें इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी, देखो हमेशा से कई बार आपने देखा होगा जहां भी जिस देश में पीएम मोदी जाते हैं तो इन वहां की जो कम्युनिटी होती है इंडियन कम्युनिटी, उससे जरूर मुलाकात करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो रिलेशंस बिल्ट हुआ है ना, उसमें 4.2 मिलियन जो इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी है उनका भी रोल है। तो यहां पर उनके साथ भी वो मुलाकात करेंगे, उनको धन्यवाद देंगे कि उनकी वजह से आज ये पॉसिबल हो पाया है। तो चलो ये तो पॉजिटिव बातें हो गई, ये तो अच्छी बातें हो गई। अब दोनों देश के बीच में जो dark cloud की मैं बात कर रहा था वो क्या है, प्रॉब्लम क्या है। देखो यहां पर जो वन dark cloud है दोनों देश के कॉपरेशन में, वो ये है कि यूएस के कई सारे जो स्ट्रैटेजिक थिंकर्स हैं, जो वहां की स्ट्रैटेजिक कम्युनिटी है यूएस की, उनको ऐसा लगता है कि भारत के ऊपर निवेश करके, भारत को अपना पार्टनर बनाकर क्या यूएस गलती तो नहीं कर रहा है, क्योंकि उनका ऐसा मानना है, उनके अंदर ऐसी फीलिंग है कि कल के डेट में जब यूएस को आवश्यकता पड़ेगी भारत की, तो क्या भारत एक्चुअल में यूएस का साथ देगा कि नहीं देगा। देखो, हमने देखा हुआ है कि भारत को कई बार बैकस्टैबिंग किया गया है यूएस के द्वारा। कैसे यूएस ने पहले पाकिस्तान को सपोर्ट किया है, चाहे बांग्लादेश युद्ध का दौरान हो गया तो उस समय हमें रशिया से मदद मिलेगी थी। तो ऐसा नहीं है कि भारत कोई बहुत ज्यादा डिपेंडेंट होना चाहेगा यूएस के ऊपर, क्योंकि कई बार ऐसा मौका है जिसमें हमें यूएस से बैक स्टैबिंग मिली है। उसी प्रकार से अगर आप देखोगे तो आज के डेट में क्या है कि यूएस के कई सारे थिंकर्स ऐसा लगता है उनको कि जब चाइना को काउंटर करने की बारी आएगी तो भारत भी तो कैलकुलेशन करेगा ना कि अगर मान लो इंडो पैसिफिक में किसी तरह का युद्ध होता है, इंडो पैसिफिक में अगर युद्ध होगा और भारत भी उस युद्ध में कूद गया तो यहां पर हो सकता है चाइना जो है हमारा जो इतना बड़ा बॉर्डर है वहां पर प्रॉब्लम करना स्टार्ट कर दे। तो इसकी वजह से कई सारे यूएस के थिंकर्स को ऐसा सोचते हैं कि अगर वो भारत पर निवेश करेंगे, यूएस इन्वेस्ट करेगा भारत के कैपिटल पर, तो भारत हो सकता है कि पूरी तरह से यूएस का साथ ना दे। और इसी की वजह से वो कॉशन रहने को कहते हैं यूएस की गवर्नमेंट को कि आप भारत के साथ दोस्ती तो कर रहे हो इतने बड़े स्तर पर, लेकिन थोड़ा सावधानी से करिए। लेकिन मैं आपको बता दूं यहां पर कि भारत का एक्चुअल पोजीशन क्या है। देखो, भारत ने हमेशा से कंसिस्टेंटली यहां पर कहा है कि हम किसी प्रकार का कोई अलायंस नहीं बनाएंगे। हमने हमेशा से यह चीज कहा है। हमने यहां पर यूएस को भी रिसेंटली आपने देखा होगा ना, रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ, यूएस ने बहुत कोशिश की, वेस्टर्न मीडिया ने बहुत ज्यादा कोशिश की कि भारत रशिया से ऑयल ना खरीदे, लेकिन भारत का साफ साफ यह कहना था कि देखिए ये एक, हर एक देश अपने इंटरेस्ट पर काम करेगा। हमें भारत ज्यादातर ऑयल हम बाहर से मंगाते हैं, तो अगर हमें सस्ता ऑयल रशिया से मिल रहा है तो हम क्यों नहीं मंगाएंगे। रशिया हमेशा से भारत का साथ दिया है, पार्टनर रहा है, तो हम कैसे यहां पर रशिया का साथ छोड़ दें। तो इसकी वजह से क्या है ना कि भारत ने कहा है कि देखिए जब भी यहां पर कोई पोजीशन लेने की बात होगी तो जो सही पोजीशन होगा भारत के लिए, जो बेनिफिशियल होगा और वैल्यू के टर्म्स में जो बेनिफिशियल होगा उसका भारत साथ देगा। देखो, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ भारत के इंटरेस्ट पर ही यहां पर भारत हमेशा होगा। कहने का मतलब यह है मेरा, जैसे कि सपोज अगर अथॉरिटेरियन रूल की बात आएगी और डेमोक्रेटिक रूल की बात आएगी तो भारत हमेशा डेमोक्रेसी को ही चुनेगा। अगर बात आएगी रूल बेस्ड इंटरनेशनल सिस्टम की और वहीं पर जैसे चाइना अपने मनमर्जी से काम चलाता है, तो हमेशा ऑब्वियस सी बात है, हमेशा भारत ने दोहराया है कि इंडो पैसिफिक में या फिर कहीं पर भी रूल बेस्ड इंटरनेशनल सिस्टम होना चाहिए। अगर बात आएगी यूनिपोलर एशिया की और मल्टीपोलर की, तो भारत हमेशा मल्टीपोलर को ही चुनेगा। तो जब भी इस तरह की चीजें आई हैं, भारत ने हमेशा से स्टैंड लिया है कि रूल बेस्ड ऑर्डर होना चाहिए, देश अपने मनमर्जी से यहां पर काम नहीं कर सकते। तो अब बेसिकली कंक्लूजन यही निकलता है कि जो थिंक टैंक्स हैं अमेरिका के अंदर, जो ऑब्जर्वर्स हैं, जो एनालिस्ट हैं, उनको ये चीज रिकॉग्नाइज करनी चाहिए कि भारत का जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है वो बहुत ज्यादा क्रिटिकल है। हमारा बड़ा लैंड बाउंड्री जो है चाइना के साथ जुड़ता है, तो कहीं ना कहीं धीरे धीरे जैसे जैसे भारत स्ट्रांग होता जाएगा चाइना के मुकाबले, वैसे वैसे हम उस तरह से अपना पोजीशन लेना स्टार्ट करेंगे। ये अमेरिका को समझने की जरूरत है। और जितना ज्यादा यूएस मदद करेगा भारत को टेक्नोलॉजी के टर्म्स में, अलग-अलग चीजों के टर्म्स में, तो ये पूरे दुनिया के लिए एक बेहतर संकेत होगा। हम सबने देखा हुआ है कि यूएस ने जब पाकिस्तान को मदद की है, टेक्नोलॉजी प्रोवाइड की है, तो उसका क्या अंजाम हुआ है। पाकिस्तान ने उसको आतंकवाद की तरफ धकेलने की कोशिश की है, लेकिन भारत कभी ऐसा नहीं कर सकता। तो पीएम मोदी का ये जो विजिट है अमेरिका का, वो एक टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है आगे आने वाले समय में, फ्यूचर के लिए, पूरे दुनिया के लिए। तो देखना होगा किस तरह से चीजें होती हैं, मैं आपको अपडेट लाता रहूंगा इसके ऊपर। बट I hope कि इस वीडियो को आपने एंजॉय किया होगा, काफी कुछ समझ में आया होगा आपको। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि यूनाइटेड स्टेट्स का सबसे लार्जेस्ट रिवर सिस्टम इनमें से कौन सा है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।